पंजाब सीएम मुख्यमंत्री भागवंत मान और कॉंगरेस नेता नौजोज सिंग सिद्धू के बीच में शादियों को लेकर शुरू ही ट्वीट वार में अब डॉक्टर नौजोजोट कोर ने एक ओड ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने सिएम मान को मिली मुख्यमंत्र की कुर्सी पर तंजिकसा है डॉक्टर नौजोट कोर के अनुसारीय कुर्सी सिएम मा प्राकतों का जिक्र भी किया है यह वही दोर था जब नौजोद सिंग सिद्धू के आप में जाने की बाते होने लगे थी डॉक्टर नौजोद को ने ट्विट में कहा सीएम भगवत मान चलिए आज में आपके खजाने में छिपे हैं कुछ रहस्य पर से परदा उठाती हूँ आपको पता होना चाहिए कि जिस सम्मानी कुर्सी पर आप बेटे हैं वो आपके बड़े भाई नौजोद सिंग सिद्धू ने आपको उपहार में दी है आपके अपने सबसे वरिष्ट निदाने चाहा था कि नवजोद पंजाब का नेतरत करे केजड़ीवाल ने हमारे राज्जे के लिए उनके जुनून के बारे में जानते हुए विभी ने चैनलों के माध्यब से पंजाब का नेतरत करने के लिए उन से संपर्क किया सिर्फ इसलिए कि वो अपनी पार्टी के साथ विश्वासगात नहीं करना चाते थे और सोचते थी कि जब पंजाब के उत्थान की रणनेती की बात आती है तो दो मजबूत दिमाग वाले लोग आपस में भिड़ सकते हैं उन्होंने आपको मोका दिया उनकी एक मात्र चिंता पंजाब का कल्याण है और उन्होंने इसके लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया आप सत्य के मार्ग पर चलते हैं और वो आपका समर्थन करेगा लेकिन जिस शन आप विश्लित होंगे वो आपको दाए और बाए निशना बनाएगा सौनीम पंजाब राज्य उनका सपना है और वो इसे 24 घंटे जीते हैं नवजोस सिंग सिद्धु के सीएम भगवत मान की दो शादिया करने के बयान के बासे शुरुआ विवाद बढ़ता जा रहा है दोनों एक दूसरे पर सवाल पर सवाल कर रहे हैं इसी विवाद के बिच नवजोस सिंग सिद्धु की पतनी डॉक्टर नवजोत कोर भी आ चुकी है हाला कि सीएम भगवत मान की पतनी डॉक्टर गुरपीत कोर ने अभी तक इसमें कोई दखल या बयान नहीं दिया है दूसरी शादी का बयान के बाद मुख्य मंत्री ने भी ट्वीट कर नवजोस सिद्धु के पता भगवन सिंग सिद्धु की दो शादियों पर तंज कसा था तबी डॉक्टर नवजोत कोर ने इस विवाद के बीच अपना पहला ट्वीट किया था और साफ क्या था कि नवजोस सिद्धु के पता एडवोकेट जनरल पंजाब भगवन सिंग सिद्धुक ने केवल एक ही शादी की थी इसी के साथ बने रही है राजनामा टिवी के साथ धन्यवाद